नमस्कार सभी को आप मैं राजीव कुमार आज क्रोना योग सीरीज यानी दूसरे लॉकडाउन के पांचमें दिन 19 सप्रेल को आपके सामने एक और प्रानायाम लेकर उपस्थित हूँ इससे पहले कि हम अगला प्रानायाम सिखें मैं आपको बैठने के आसनों के बारे में कुछ बताना चाहूँगा जिस आसन में मैं अभी बैठा हूँ वह सुख आसन है सुख आसन में हमारे दोनों पैर हमारे जो है वो जमीन को टच करेंगे जिसको पंजाब में आमतोर पे लोग चौंकडी कहते हैं दूसरा आसन है जिसमें हम अपने किसी भी एक पैर को उठाके एक जान के उपर रखते हैं और दूसरा पैर हमारा जमीन को टच होता है इसको हम अर्द पदमासन कहते हैं तीसरा आसन है पदमासन पदमासन हर प्राणायाम को करने के लिए तेंत ही लाग कारी है इसमें जो है हमारा कोई भी पैर जमीन को टच नहीं होगा और दुञलों पैर हमारे दुने जंगां के उपर रहेंगे यह प्राणासन प्राणायाम को करने का सबसे अति उत्तमासन है एक और आसन है जिसको हम कहते हैं वज्जरासन वज्जरासन में हम अपने दोनों पैरों को मोड़के इस तरह और इस तरह हम बैखते हैं इस आसन में भी हम लोग प्राणायाम कर सकते हैं खाना खाने के बाद हम तरंत वज्जरासन में बैठें ये हमारे digestive system हमारे खाने को तरंत जो है वो डगेस्ट करता है और हमें मुटाफेसी बचाता है तो इस तरह ये वज्जरासन में हम दिन में किसी भी टाइम बैठ सकते हैं लेकिन जो नए लोग है वो वज्जरासन में बैठ ले से पहले इसके अपने पैरों के नीचे कोई तकिया या कुछ चद्दर जरूर रख लें तांकि उनको बैठ होने दिक्कत ना हो तो जो पांचमा प्राणाजाम आज हम करेंगे उससे पहले जो हमने चार प्राणाजाम किये थे उसका एक सुक्षन दूप से मैं आपको अभ्यास जरूर करवाऊंगा सबसे पहले जो हमने किया था वो था उदगीत यानि ओम का उचार इस वातावरण में इस ब्रामंड में लगातार ओम-धुनी का उचारन हो रहा है तो हम इस धुनी के साथ अपनी धुनी को मिलाएं और ओम का उचारन करें लंबी और गहरी स्वास भरें दूसरा प्राणायाम हमने किया था अनुलोम विलोम नाड़ी शोधन प्राणायाम तो इसको कैसे करना है पहले राइट हैंड का प्रयोग करना है लेफ्ट से लंबी और गहरी श्वास भरने है राइट से छोड़ना है फिर लेफ्ट से भरना है राइट से भरना है और लेफ्ट से छोड़ना है यह हमारा एक राउंड अनुलोम विलोम का पूर्ण होता है तो इसके भी हम 10, 12, 15 राउंड राम से कर सकते हैं सहज रूप से अतियंत ही लाबकारी है हिर्दय रोगों के लिए अपने हमारे हाट को यह मजबूत करता है बीपी को नॉर्मल करता है तीसरा प्राना जाम हमने किया था भस्त्री का प्राना जाम मैंने आपको बताया था कि हमारे श्रीर की इम्मुनिटी को स्टैमने को बहुत बढ़ाता है लेकिन गर्मी में जैसे अब आगे गर्मी आ रही है तो गर्मी में इस प्राना जाम को कम करना चाहिए और जिनको हाई बीपी रहता है पीट में दर्द रहता है इस प्राना जाम को बिलकुल धीमे से करें करना कैसे है जोर से श्वास को अवाज के साथ बरना है और जोर से ही श्वास को अवाज के साथ छोड़ना है कैसे तो इस तरह लगभग 20 से 25 बार हम इसको एक राउंड में कर सकते हैं तो ये भी प्राणायाम हम अपनी दिन चर्या में इसको जोड़ें चौथा प्राणायाम हमने किया था कपाल भांती प्राणायाम जैसा कि मैंने आपको बताया था ये शूगर के लिए अतियंत लाग कारी है हमारे पैंक्रियस को एक्टिव करता है और इवन ब्रेंट यूमर तक को भी ये फीक करता है और हमारे जो वेट है उसको सम करता है नॉर्मल करता है जैनि जिनका वेट ज़्यादा है वो भी नॉर्मल पे ले आएगा और जिनका कम है उनको भी नॉर्मल पे ले आएगा तो इस तरह का चमतकारी प्रानायाम है कपाल भंती तो इसको भी धीरे धीरे हम शुरू कर सकते हैं लेकिन धीरे धीरे जब हम इसका अभ्यास हो जाए तो इसकी स्पीड को बढ़ाया जा सकता है जो नॉर्मल स्पीड है वो एक मिंट में साथ बार हम साथ स्टोक इस ते लगा कैसे करना है तो इस तरह कबाल भंती प्रानायाम हमने किया है दोस्तों आज हम इस सीरीज का जो पांचमा प्रानायाम है यानि इस पैकेज का अंतिम प्रानायाम वो हम लोग करेंगे तो इस प्रानायाम का नाम है भरामरी गुझन जैसे जो भंब्रा है एक फूल के चारों तरफ मंड़ाता है और आवाज निकालता है कैसे इस तरह की अवाज हमने निकालनी है लेकिन इसमें एक दो बातों का ध्यान रखना है कि अवाज करते हुए हमारे दान खुले रहे हमारे होंट बंद रहेंगे जीब को अंदर मोड़ना है तालू की तरफ उपर की तरफ और कमर को सीधा रखना है श्वास को लंबा भरना एक वर देखेंगे कैसे करना है अब ये जो भरामरी गुंचन हमने किया है ये इसका हमने इनीशल स्टेप किया है बिगनर्स के लिए इसके भी अत्यानत ही लाव है मैं आपको वो लाव बताने जरूरी समझूँगा क्योंकि जो कुछ भी हम करते है हमें उसका हमारे श्रीय के उपर क्या प्रभाब पढ़ रहा है इसके बारे में जरूर पता हो बच्चा जैसे आज बहुत बड़ी एक समस्या है बच्चों में कि वो घंटा दो घंटे कंसंट्रेशन के साथ बैठने में उनको दिक्कत है बढ़ने में या कोई भी काम करने में पंद्रा बीस बीस मिन्ट के बाद उनको ये लगता है कि हम उठें और कुछ और करें भागने को करते हैं तो इस से इस प्राणायाम को बच्चों को करवाने से उनमें एकागरता और स्थिर्ता बढ़ती है किसी भी काम को करने के लिए ये दो चीज़ें तेंतिय वश्यक हैं स्थिर्ता और एकागरता तो बच्चों की इस समरन शक्ती बड़ी बढ़ती है बच्चा जो भी पढ़ेगा उसको लंबे समय तक याद रहेगा तो ये इस प्राण जाम में चमतकार है और जैसे आज दुनिया में बहुत बड़ी एक लाइफस्टाइल ड्जीज है वो है स्ट्रेस की डिप्रेशन की जिसके लोग बहुत सारे लोग इसके शिकार है और बहुत बहुत द्वाईया इसके लिए लेते लेकिन मैं आप इसको ये विश्वास दिलाता हूँ कि जिन लोगों को इस तरह की समस्या है अगर वो इस प्राण जाम को करेंगे तो धीरे धीरे उनको इस समस्या से भी छुटकारा मिलेगा क्योंकि जब हम भरामरी गुजन करते हैं तो हमारे यहां पूरे ब्रेन में अलफा ब्रेन बेव्ज जो हैं वो बनती हैं और जिससे हमारे श्रीर में हमारे ब्रेन में पॉजिटिविटी आनी शुरू हो जाती है और negativity निकलनी शुरू हो जाती है और जिनको नीद नहीं आती रात को पूरी रात करवट लेते लेते निकाल देते हैं आप रात को सोने से पहले इस प्राणायाम को 5-7-10 मिन तक कीजिए लगातार बेड़ पे लेट के कर लीजिए बैठ के कर लीजिए कोई दिक्कत वाली बात नी है और देखिए आपको कितनी अच्छी नीद आनी धीरे धीरे शुरू हो जाएगी लेकिन एक मन में सबसे जो महत्व पुरुन है बिश्वास सबसे महत्व पुरुन तो ये प्राणायाम तियंत ही लागकारी प्राणायाम है इसको हम दिन में किसी भी समय कर सकते है उठते बैठते अपने आफिस में बैठे हुए ट्रैवलिंग करते हुए कोई दिक्कत वाली बात जैसा कि हमने पहले किया था शुरास को भरा और अवाल की अब इसका दूसरा स्टेप है अगर आसपास शोट जादा है तो अपने अंगुठों से कानों को बंद करेंगे तीन उंगलें हमारी आँखों के उपर रखेंगे एक माथे के उपर और लंबी श्वास भरेंगे उसी तरह आवाज भूमरे की तरह निकालेंगे किसी भी प्राणा जाम को करने के लिए अगर हम अपनी आँखों बंद रखेंगे तो इससे हमें और अधिक लाभ मिलेगा और प्राणा जाम को करने के बाद हम तरनत आँख ना खोलें उस प्राणा जाम का उस अभ्यास का हमारे श्रीर के उपर क्या प्रभाब पड़ा है इसको हम जरूर अनुभव करें और तांके हमारे मन और हमारे श्रीर में एक अच्छी कौडिनेशन बनी रहे एक अच्छा समन्में बना रहे तो इसी उमीद के साथ कि हम लोग इन प्राणा याम को अपने जीवन का